नमस्का दोस्तों डीडी रेट के एक और एक्षिन वीडियो में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आलोग तो आज जो वीडियो है मेजर साहब का लेकर आए हूँ वाई आज वीडियो में कुछ बड़ाया समझा आएगा ख्वाजा आसिफ सेज अट पार्क इस नॉट इंटरेस्टेट इन गुइं टू वार विट अफगानिस्तान अच्छा जी आप क्या कहूं चले पहले मेजर साहब की सुनते है कि इस पर मेजर साहब जो है वो क्या कह रहे है जेहन दोस्तों मैं वेजर गरावारी और आब देख रहे हैं मेजर ली राइट दोस्तों पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर खाजा आसिफ ने बहुत बड़ा ऐलान करा है वो सिर्फ उनके दिमाग में बड़ा एलान है ये एलान तो पाकिस्तान जब से पैदा हुआ था तब से कर रहा है पाकिस्तान ने ये बोला है या खाज आसिफ ने पाकिस्तान की वर से बोला है कि वो अफगानिस्तान से जंग नहीं चाहते ये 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 बोला है पाकिस्तान का सस्ता मीडिया हलका मीडिया है ये कभी बातें बताएगा नहीं ये चुपाता है पाकिस्तान का मीडिया और ऐसा नहीं कि उसको बहुत पैसे मिल रहे हैं पैसे के लिए बिख गया पाकिस्तानी पैसे के लिए बिखते हैं ये नोन फैक्ट है यार तो अगर वो पैसे के लिए बिख जाता उनका मीडिया तो मुझे समझ में आता कि वो पैसे के लिए नहीं बिखाए उपर से डंडा चलाया है फौज ने और फौज ने बोला है कि मूँ बंद करना वरना ये डंडा मूँ के अंदर ही डल देंगा तुमारे तो डर के मारे पाकिस्तानी मीडिया चुप है सच बात तो ये है कि अफगान तालिबान ने पाकिस्तानी पोस्टों पे अटैक करती है और सुनने में ऐसा आ रहा है क्योंकि पाकिस्तानी सोशल मीडिया डिसकस कर रहा है कि पाकिस्तानी फॉज कई जगे से दोस्तों भाग गई है कई जगे से उन्होंने वही अपना पुराना काम जो है सरेंडर वाला वो धंदा भी उन्होंने शुरू करा क्योंकि पाकिस्तान कहीँ न, अगर तुम हम पे हमला करोगे, तुम हमारे साथ जंग करोगे, तुफिर पाकिस्तानी फौज सरेंडर कर देगी, इंशाल्ला ऐसा कुछ, उन्होंने कर अभ इनको पड़ रही है मार अगर पाकिस्तान एर अटैक करता इनकी उपर एर स्ट्राइक्स करता इनकी उपर और वहाँ से जवाबी कारवाई नहीं होती फिर पाकिस्तान और करता पाकिस्तान और करता इसलिए जो भारत के लीडर्स है मैं उनको हर समय एक ही बात कहता हूँ आप देखिए हमसे जादा exposure है आपको आप जादा पड़े लिखे हैं जादा powerful है दुनिया की समझ है लेकिन पाकिस्तान के बारे में थोड़ा बहुत major भी जानता है इनको जितना कूट के रखोगे इतना खोच रहा है ये बात तालिबान समझ गया है तालिबान ये थोड़ना किया नाम है उसका नाम ही बूलिया में उसका मुझाहिद मुझाहिद करके उसका नाम है Democrat समझ है कभी कभी कुछ बोल देता है वो इसके अलावा अफगानिस्तान कुछ कहता ही नहीं तालिबान की कलमे वाली उंगली सारी बात करती है वो ठोकते रहते हैं पाकिस्ता ह उनका काम है ठोकना, वो गए पाकिस्तानियों को ठोका आ गया, वो फिर गए ठोका आ गया, इन्होंने एर स्ट्राइक करी, उन्होंने सुसार इटेक कर दिया, उन्होंने फिर मारा है इनको, कितने लोगों को फड़का दिया, अब पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान का गलास हू वहीं क्यों ने कर रहा है, एक तो इनके पास पैसे नहीं है, दूसरा इनके पास कले जा नहीं है, दम नहीं है, हिम्मत नहीं है, पाकिस्तानी हों मैं, इत जितने भी लाहॉरी हैं, पाकिस्तानी पजबी है, right, these are big talkers, आप इनकी फिल्में देखिए, आप इनकी कुछ भी के बारे मां पता लग जाता है, these people are very big talkers, पाकिस्तानी पंजबी बड़ी बातें कर देए, रसानों ये कर दाएंगे, ये बहुत बड़ी बातें करते हैं, और इनके delivery zero है, इनके delivery zero है, आपने कभी किसी पठान से सुना, गजवाय हिंद के बारे में, लड़ता पठान है, पंजाब की है, लाहौर, गुजरावाला, सियाल को, ये सब इन सब एरियाज की चुल लाई है, गजवाय हिंद, और करना इनोंना फिर गजवाय हिंद नहीं है, मैं आपको guarantee के साथ कह रहा हूँ, ये सिर्फ YouTube के वीडियोस पर बोलते हैं, गजवाय हिंद, इनोंना फिर नह पाकिस्तानी पंजाबी होना आज तक कुछ नहीं करा, अब देखो, ये कहता है खाजा असिफ कि भईया हमें न अफगान तालिबान से नहीं लड़ना, ओ तो हमें पता है तुम्हें नहीं लड़ना यार, तुम कौन सी नई बात बता रहे हो, ये कहते हैं, पाकिस्तान कैरि अपिर अली नौर्थ वजीरस्तान में अटैक करा था और मल्टिपल टेरिस्ट अटैक्स अक्रोस पाकिस्तान इन्होंने करे थे राइट उसके खिलाफ इन्होंने करा तो इन्होंने बंबं मार दिये पर इमेडियेटली बं मारने के बाद इन्होंने कर रका चाए बं मारें अ खोड़ा सा जोश हुआ ठड़ा, अटेक करने के बाद, क्योंकि जैसे मैंने बताया न, अफगान तालिबान ने दमादम मस्त कर अंदर, बॉर्डर पर, फिर इन्होंने अफगान तालिबान को एक अपील भेजी, कि प्लीज, प्लीज, टीटीपी को बोलो कि हमारे उपर अट जंग नहीं चाहते, तो अफगान तालिबान ने इनको यही बोला कि खबीज का बच्चा, हमें पता है तुम हमारे साथ जंग नहीं चाहती, तुमारे अवकात नहीं है तालिबान के साथ लोगने का, उनको पता है, उनको पता है, यह पता है, यह पता है, यह पता है, यह प पांत से लेकर six thousand टीटी पी फाइटर ہیں अफगानिस्तान के अंदर और मैं कहता हूँ कि किसी देश की foreign policy यार इतनी गड़बल गर कैसे हो सक्ती छैसे पाकस्तान की हुई है इतनी घटिया foreign policy किसी कैसे के बोसकती कि इमरान खान इमरान खान ये बोल रहा है तालिबान को कि इन लोगों ने आजाद कर दिया अफगान को इन लोगों ने आजाद कर दिया है वो कह रहा है कि ये जो तालिबान है इन्होंने जहनी आजादी दिलवा दी अमेरिका ने तो उक्योपाई कर रखा था अमेरिका तो काबिज हो रखा था अफगानिस्तान के उपर और इमरान खान की टीम में लोग जाके टेलिविजन स्टूडियोज में बोल रहे हैं कि जी असीवी मुसल्मान ते तुस्वी मुसल्मान अब बड़ा मसा आएगा अब तालिवान आगिया है अब हमें कश्मीर मिल जाएगा इनके मुसल लार टपक रही थी जैसी लार इनकी टपकी और जमीन तक नहीं गिरी पहला अटैक तालिवान का ये कनफ्यूज हो गए ये कनफ्यूज हो गए कि भाई असी वी मुसल्मान ते तुसी वी मुसल्मान फिर अटैक क्यों है फिर बोला असी वी मुसल्मान ते तुसी वी मुसल्मान अब ये कह रहे हैं कि असी ते मुसल्मान ते तुसी शेतान ये स्टोरी सुना रहे हैं तालिवान को कि अब तालिवान बुरे है जो गुड तालिबान और बैड तालिबान की बात है न दोस्तों ये जो हाफिस गुल बहादूर गुरूप के बारे में बात करी थी मैंने ये जो हाफिस गुल बहादूर गुरूप है ये मैं आपको बताता हूँ ये पहले गुड तालिबान का हिस्सा था ये गुर्ट तालिबान का हिस्सा था और इसकी जो जड़े हैं वो मौलाना फजल रह्मान से जुड़ती है जमातुल उलिमा इसलाम पाकिस्तान फजल रह्मान फैक्शन ना वो एफ लिखते हैं कि वो ब्रैकट में फजल रह्मान फैक्शन उसके साथ इनके ताने बाने जुड़े हुए हैं ये मदा खेल क्लैन का है उत्माजाई वजीर ट्राइब का और पीस अग्रीमेंट इसने 2006 में साइन करी थी पाकिस्तान के साथ 2006 में इस हाफिस गुल बादुरन उसके बाद इसने बोला है कि जाओ यार ये उच्छे लोग हैं गटिया C काटिगरी के बी ग्रेड लोग हैं उसना बोला मरो इनको तो अब इनको ये जो गुड तालिबान बैड तालिबान का कंसेट है ना यही चीज हिलेरी क्लिंटन ने पाकिस्तान में आके पाकिस्तान को समझाई थी स्नेक सिने और बैक्याड यही बोलती हो स्नेक सिने और बैक्याड हिलेरी क्लिंटन कहती है कि अगर तुम अपने घर के पीछे सांप पालूगे और तुम ये सोचोगे कि वो सांप सिर्फ तुमारे दुश्मन को काटे तो बेटा जी ऐसा होगा नहीं वो सांप तुम्हें भी काटेगा क्योंकि सांप की फितरत है काटना यह Hillary Clinton पाकिस्तान आई थी और पाकिस्तान आके इन सब के जर्नलिस्ट के सामने उसने स्टोरी सुनाई इनको है सांप वाली कानी कि बेटा बहुत पहले की बाद एक सांप था और उसने काट लिया उसने पूरी स्टोरी समझा इसनेक्सिन और बैकेरड क्या पढ़िएगा इंटरनेट पे आपको मज़ा आजएगा आप वीडियो देखें यूट्यूब पे आपको पता लग जाएगा स्नेक्सिन और बैकेरड बना लेकिन पाकिस्तानी नहीं माने पाकिस्तानी ये पता है ये ओवर स्मार्ट काउम है खास तोर से लहोरी जो है ये ओवर स्मार्ट बनते हैं और फिर इनको जुत्ते पड़ते हैं इनको ऐसा लगा कि तालिबान के साथ भी खेलेंगे अमरीका से पैसे ले लेंगे अमरीका के साथ खेलेंगे, तालिबान के ठेकानों के बारे में इन्फोर्मेशन दे देंगे, अमरीका बन मार देगा इन्होंने दोनों से फाइदे लिए, अमरीका से पיसा लिया, उनसे पोलिटिकल पावर लेने की कोशिश करी और अफगानिस्तान को अपना पांचमा सूबा बनानी की कोशिश करी तालिबान को आल थुरूआट पता था तालिबान को आल थुरूआट पता था कि पाकिस्तान क्या खेल रहा है तालिबान चुपरा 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 बीस साल उसने ऐसी काटे गुफाओं में जंगलों में गुम गुम के उसने 20 साल कटे जब तालिबान को ये पता लग गया कि दुहा अग्रीमेंट साइन हो गई है और अब अब ये अमेरिकन टूपस ये जा रहे हैं जब उसको क्लियर हो गया जब उसको पता लग गया क्लारिटी हैस में ये लोग जा रहे हैं तब उन्होंने बोला कि बेटा अब असली बात सुनो असी ते मुसल्मान ते पाकिस्तानी शेटान तो दोस्तो वीडियो हो गया खतम और बात आपने सुन ली कि देखिए मेरा भी यही कहना है मेरी एनालिसिस भी यह कहती है जब पहली बार क्लाशेज हुए थे डूरन लाइन पर और कहा गया था तालिबान की तरफ से कि हम डूरन लाइन को नहीं मानते हैं ये तो उनके मिनिस उनना डिनाई कर दिया तो इससे आपको अंदाजा लग जाना चाहिए जो पाकिसान के ठिंक टैंक है जो पाकिसान में लोग रहते हैं उनको इस बात का अंदाजा लग जाना चाहिए कि अगर तालिबान के मंतरी मिनिस्टर का ये कहना है कि जी वो डूरन लाइन को पर्मान जगड़ा हुआ था बॉर्टर पे तो मैंने का थे देखिएगा यह इसकेलेट करेगा यह इसकेलेट करेगा तो उसके बाद मैंने देखा एकाद रिएक्षन चैनल वालों पर जो बड़े-बड़े एक्सपर्ट बैठते हैं पता नहीं उनने दस्वी भी पास किये के नहीं किये आइड़न नो लेकिन उनमें से एक किसी एक्सपर्ट की बात मैंने सुनी थी उसने कहीं नहीं नहीं मौलाना फजरुर रह्मान गया था और बातचीत हो गई है और सब सेट ह मामला अब देखना कुछ नहीं होगा मौलाना फजरुर रह्मान ने सबसेट कर दिया मामला ओ अफगानिस्तान में उसका कितना स्वागत किया गया वेलकम किया गया ये ढोल नगाड़े बजे और ये हुआ और वो हुआ ऐसा हुआ वैसा हुआ तो किसी ने मुझे क्लिप भ होके अब आई और आने वाले दिनों में कुछ महीनों में आप देखेंगे कि ये मामला बढ़ेगा ये ठंडा नहीं होगा और देखे वही हुआ हुआ है हुआ कि हुआ कि हुआ कि और मैं फिर कह रहा हूं तालिबान की मूव्मेंट शुरू हो चुकी है बहुत बड़ी होते हैं उनको हेवी मशिनरी कहते हैं वो लाकर वहाँ पर डिपूट कर दिये हैं और उनको सट कर दिया है अब और उनसे वो बड़ा हमला करेंगे अभी हो सकता है कि फिर थोड़ी बहुत बाचीत हुई हो गया रहे यार मांजाओ मांजाओ हो जाएगा अभी ख्वाजा आसिफ का एक और बयान कोई मैं पढ़ रहा था कहीं पर कि ख्वाजा आसिफ ने बोलाए कि अगर टीटीपी ने हमले नहीं रुकवाय तालिबान नहीं करेंगे आपके पास जो वीड पहुंसती है कभी-कभी भारत के रास्ते पहुंच आते हैं हलाएं कि भारत ने पाकिसान का रास्ता अपनाना छोड़ दिया है वो तो इरान के रास्ते बेज़ते हैं उदर तो धमकी दिये तब मुझे लगता है कि उदर से तालिबान भी बता देंगे कि अब तू कौन होती चल तो निकल पतली गली से तो मेरी एनलिसिस भी यही कहती है कि आने वाले वक्त में आप फिर से खबरे सुनेंगे फिर से अफगानिस्तान पाकिस्तान की फौचे टकराएंगी आप यह देखिएगा और इस बार पाकिस्तान को दिया हुँ अब कि तुम्हीं लोग जाके जरा अपनी फ्रिक्वंसी बढ़ा वैसे टीटीपी वालों ने फ्रिक्वंसी बढ़ा दी है तो मुझे लग रहा है कि आने वाले दिनों में टीटीपी वालों का टैक और जादा होने वाला है बहुत तक्रे तरीके से और आपको टोके थे बलो चो ने जिसमें को लोग मारे गयते आपके फोजी मारे गयते अब फिर होने वाला है देखिएगा और आपके भारत की साजिश यह वह राग की इनवाल्मेंट है आप लोगों से अपनी सेफटी तो होती नहीं है वह अफगानिस्तानवाले सही कहते हैं कि तु उसको पता होता है, लंबरवन को, लेकिन अपने ही देश में क्या चल रहा है, पता नहीं होता, वो स्कूल में आके पेशावर में मार जाते हैं, पता नहीं चलता, इतने बड़े-बड़े धमागे कर जाते हैं, टीडीप वाले पता नहीं चलता, तो करते क्या हो भाईलो, घा चीलते हो क्या करते हो ओ अच्छा इम्रान खान के फोन टैप उप कर रहे हो गाड़ी ओड़ी ओड़ी ओबाची करो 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 तो कुल जमा में ये कहूंगा कि अफगानिसान से खबर आने वाली है फिर से जल्दे मिलता हूँ एक और नए वीडियो के साथ नमस्कार जाहिए